दोस्तों, इंडियन आर्मी ने एक नई एलीट यूनिट स्थापित की है। आप जैसा न्यूज में देख सकते हैं, आज कोई भी अखबार खोलें इसके चर्चे बहुत ज्यादा हो रहे हैं। Indian army establishes elite tech unit STEAG, जिसका काम है फ्यूचर कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज पर काम करना है। दोस्तों, यहां पर आपको मैं बताना चाहूंगा, कोई भी ऑपरेशन हो रहा है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपके पास सिचुएशनल अवेयरनेस हो, आप कहां पर ऑपरेट कर रहे हैं, आसपास क्या हो रहा है, कहां पर दुश्मन है, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर सके और फिर उस पर हमला कर सके। वो बदलती हुई परिस्थिति में क्विक डिसीजन लेना है। और इतना ही नहीं दोस्तों, ये सब अगर आपको अचीव करना है तो आपके पास एक रिलायबल इफेक्टिव कम्युनिकेशन होना चाहिए। वो कम्युनिकेशन जो कि कैसे भी बदलते हुए टेरेन में काम करे। नंबर टू, दुश्मन उसे इंटरसेप्ट ना करे। दोस्तों, हमने ऐसा बहुत ज्यादा देखा है ऑफ लेट। आप देख सकते हैं 2024 का ही न्यूज है, एलओसी पर पाकिस्तान बहुत ज्यादा मोबाइल टावर्स स्टैब्लिश कर रहा है और ऑफ लेट आतंकवादी जो एक्टिविटी है वो भी कुछ बढ़ी है। उसके पीछे कारण बताया जा रहा है, ये जो आतंकवादी संगठन है ये encrypted Y S M S service का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वजह से हमारे जो इंडियन आर्मी के जो ऑपरेशंस हो रहे हैं वो उसको टैप नहीं कर पा रहे पहले के जैसा। हो सकता है अब तक परिस्थिति बदली होगी इसको भी, क्योंकि नथिंग is, ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि कहीं ना कहीं टैप ना किया जाए जा सके। लेकिन दोस्तों, कहा जा रहा था वो encrypted Y S M S service use कर रहे हैं, जिसमें चाइनीज सीडीएमए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है और रेडियो सेट्स और स्मार्टफोन्स को मिलाकर ही कम्युनिकेशन चैनल काम कर रहा है। इस वजह से टैप नहीं हो रहा और इस वजह से वो ऑपरेशन को अंजाम दे पा रहे हैं। दोस्तों, ये तो बस एक मामूली सा आतंकवादी संगठन है। आप यहां पर सोचिए, सामने एक टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड देश हो, उसके आर्मी के यूनिट्स हो, वो किस प्रकार के कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से लैस होंगे। जब आपको उनसे लड़ना है तो उसी के तरीके से आपको भी आगे बढ़ना होगा और इसीलिए इंडियन आर्मी ने ये स्टीग एलीट यूनिट स्टैब्लिश की है। कान लगाकर अब चाइना और पाकिस्तान सुनते रह जाएंगे, लेकिन भारतीय सैनिक क्या प्लान कर रहे हैं, क्या ऑपरेशन होने वाला है, उसको सुन नहीं पाएंगे। तो आइए इस न्यूज को डिटेल में देखते हैं, पर इससे पहले आगे बढ़े आप लोगों से निवेदन है, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और bharat samvad को सब्सक्राइब अवश्य कर दें और बेल आइकन तो जरूर दबा दें। तो क्या है, इंडियन आर्मी ने एक स्पेशलाइज्ड टेक्नोलॉजिकल यूनिट जिसका नाम है signals technology evaluation and adaptation group STEAG को स्थापित किया है। दोस्तों, इसका काम है जो नेक्स्ट जनरेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है उस पर रिसर्च करे और उसको इवैल्यूएट करके आर्मी से रिलेटेड कम्युनिकेशन सिस्टम बनाने में इंप्लीमेंट करवाया जाए। स्टीग दोस्तों अलग-अलग जो टेक्नोलॉजीज इस वक्त उभर रही हैं उनको स्टडी करेगा और उनको कैसे भी करके कम्युनिकेशन चैनल्स में इस्तेमाल करने के लिए अडेप्ट करवाएगा। वो एआई पर काम करेगा, फाइव जी सिक्स जी नेटवर्क्स पर काम करेगा, मशीन लर्निंग, क्वांटम टेक्नोलॉजीज वगैरह पे काम करेगा। दोस्तों, यहाँ पे एडवांस्ड कम्युनिकेशन कैपेबिलिटीज से लैस करवाना है भारतीय आर्मी को और फ्यूचर वॉरफेयर रेडी करवाना है।
steag अगर आप देखें दोस्तों तो आर्मी के कोर ऑफ सिग्नल के अंदर ही काम करेगा। मिलिट्री कम्युनिकेशन जो ऑलरेडी सिग्नल कोर हैंडल करती है वही सिग्नल कोर के अंदर steag काम करने वाला है। लेकिन ये एक प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन होगा जो कि इस प्रकार की निश टेक्नोलॉजीज, जैसा मैंने आपको बताया एआई, मशीन लर्निंग, वैसे ही फाइव जी, सिक्स जी टेक्नोलॉजी, इन सब पर काम करेगा, इनको आइडेंटिफाई करेगा और किस प्रकार से डिफेंस पर्पसेज में इसको इंप्लीमेंट करना है वो भी ध्यान रखेगा। और इसके लिए जाहिर सी बात है सारा रिसर्च खुद तो कर नहीं सकते, तो कोलैबोरेशन की आवश्यकता है। तो इंडस्ट्री के साथ कोलैबोरेशन, एकेडेमिया यानी यूनिवर्सिटीज के साथ, आईआईटीज के साथ, आईआईएससीज के साथ, इन सब के साथ कोलैबोरेशन करेगा। और उसके बाद अगर आप देखें तो यूनिट कैसे भी करके जो आईसीटी सॉल्यूशंस हैं आर्मी तक पहुंचाएगा और उसको फिर फ्यूचर में मेंटेन करने का भी काम करेगा। तो अगर हम बात करें तो ये यूनिट का काम है रिसर्च और रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना और उसके द्वारा इंडियन आर्मी के लिए टेलर्ड टेक्नोलॉजीज बनवाना अक्रॉस कम्युनिकेशन चैनल्स, जो कि वायर्ड भी होगा वायरलेस भी होगा, जिसमें अलग अलग चीजें मोबाइल कम्युनिकेशन पर आर एन डी करना, वैसे ही आप देखें software development, software defined radios पर आर एन डी करना, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम्स पर करना, five G six G technology, quantum technology, AI, machine learning, इन सब पर काम करेगा। दोस्तों यहां पर चाइना पर पैनी नजर है। चाइनीज मिलिट्री ऐसा कहा जा रहा है सिक्स जी टेक्नोलॉजी से लैस होने वाली है। दोस्तों ये उनकी मिलिट्री को पूर्ण रूप से ट्रांसफॉर्म कर देगा। हमने ऑलरेडी देखा है रशिया यूक्रेन वॉर में अनमैन्ड सिस्टम्स का कितना ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है, यूएवीज यूज हो रहे हैं। वैसे ही आप देखें तो अब वैसे ही अनमैन्ड सबमर्सिबल व्हीकल्स भी, छोटे छोटे जहाज हैं वो भी इस्तेमाल हो रहे हैं। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो मिलिट्री ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, क्योंकि network centric warfare हो रहा है, जिसमें अगर आप देखें तो बहुत ज्यादा यूज किया जा रहा है इंटरनेट का, कम्युनिकेशन का, और इसके साथ मिलिट्री ऑपरेशन फ्यूचर में तो पूर्ण रूप से ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे। और इसके साथ अगर आप देखें तो एक यूनिट बहुत बड़े अनमैन्ड मिलिट्री एसेट्स को इस प्रकार के कम्युनिकेशन चैनल के माध्यम से कमांड करेगी। आप सोचिए स्वार्म ऑफ ड्रोन है, वहां पे एक आर्मी की यूनिट है और वो स्वार्म ऑफ ड्रोन आपस में ही एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं, एआई के माध्यम से एक दूसरे का सिचुएशनल अवेयरनेस है और क्या मिशन है वो उसको अंजाम देके आ रहे हैं। तो इस प्रकार से अगर आप इस प्रकार का स्वार्म ड्रोन यूज भी कर रहे हैं तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कम्युनिकेशन चैनल। और इस प्रकार से चाइना जब सिक्स जी पर मूव करेगा तो बहुत बड़े स्केल पर वो अनमैन्ड मिलिट्री एसेट्स को network centric warfare में इस्तेमाल करने वाला है। यहां पर दोस्तों जरूरी है इंडियन आर्म्ड फोर्सेस भी इस तरफ मूव करे, AI driven decision making tools हो, प्रिडिक्टिव टूल्स हो, और उस प्रकार से इसका इस्तेमाल करके हम आगे बढ़े। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं न्यूज क्या है, चाइना और रशिया ने क्वांटम कम्युनिकेशन लिंक को टेस्ट किया है।
दोस्तों क्वांटम कम्युनिकेशन अगर आप देखें तो इस वक्त कहा जाता है, प्रैक्टिकली छोड़िए, थियोरेटिकली भी इस वक्त जो टेक्नोलॉजी है उससे आप क्वांटम कम्युनिकेशन जो हो रही है उसको टैप नहीं कर सकते, अनटैपेबल है थियोरेटिकली भी, प्रैक्टिकली भूल जाइए। दोस्तों यहां पे आपको बताना चाहूंगा, भारत में भी डीआरडीओ और आईआईटी दिल्ली ने 100 किलोमीटर की दूरी तक क्वांटम कम्युनिकेशन को डिमॉन्स्ट्रेट किया है। पर दोस्तों ये वायर्ड नेटवर्क पे हुआ है, ऑप्टिकल फाइबर केबल का यहां पर इस्तेमाल किया गया था। दोस्तों यहां पे अब चाइना नेक्स्ट लेवल पर जा रहा है, जहां पर वो क्वांटम कम्युनिकेशन सैटेलाइट नेटवर्क बना रहा है, जिसके द्वारा आप समझ लीजिए जो स्वार्म ऑफ ड्रोन्स होंगे, अनमैन्ड एसेट्स होंगे, ये अनटैप्ड इस प्रकार के टूल से काम करने वाले हैं। क्या कम्युनिकेशन चैनल है उसको आप जैम नहीं कर पाएंगे, ब्लॉक नहीं कर पाएंगे, मे बी शायद जैम कर दे, लेकिन बहुत कठिन है। उस प्रकार के तरफ, उस प्रकार के टूल के तरफ वो आगे बढ़ रहे हैं। तो भारत को भी इसमें जरूरी है वो आगे बढ़े, और इसमें बहुत बड़ा रोल अगर आप देखें तो ये steag करने वाला है। जब वो इस प्रकार के क्वांटम टेक्नोलॉजी 6G पर काम करेगा, टेक्नोलॉजी तो भारत के पास है, डीआरडीओ आईआईटी दिल्ली ने बनाया है, लेकिन उसको बैटल फील्ड पर अगर इस्तेमाल करना है तो मिनिएचराइज करना होगा, उसको रोबस्ट बनाना होगा कि हर प्रकार के सिस्टम में वो काम कर सके। वायर्ड के साथ साथ अब wireless satellite based communication network, quantum communication network वो भी स्थापित करना होगा। तो वो सब जो करना है उसके लिए उसी को ध्यान में रखते हुए steag की स्थापना हुई है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, लाइक जरूर कीजिएगा। इसके सिवा आप चाहें तो हमें आर्थिक रूप से सहायता दे सकते हैं, ये हमारा क्यूआर कोड है, जी पे फोन पे के माध्यम से आप स्कैन करके सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप विदेश में हैं तो पेपैल के माध्यम से भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा सपोर्ट है आपके सब्सक्राइब बटन को दबाना, आपके बेल आइकन को दबाना। तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन दबा रहे हैं। आपको और एक वीडियो आ रही होगी, इसको भी अवश्य देखिएगा, काफी कुछ जानने सीखने समझने आपको इसके माध्यम से मिलने वाला है।